समाज कल्यान मंत्री अनुसुची जाती एवं जन जाती सहकाराइक्ता गुरुद्वारा चुनाव कमेटी के मंत्री राजेंदर पाल गोतम जी हमारे बीच में है आज इन्होंने सभी संग्ठों की मीटिंग बुलाई और अनुसुची जाती जन जाती की दिलों की धड़कन राजेंदर गोतम जी से सभी न रूवरुव होगे बात की और सभी ने क्वेशन उनसे पूछे सभी आंसर दिये यह आज से नहीं समता सेनिक दल के अंदर एक्शली बेसिक उद्देश से बुलाने का ये था कि जो दली समाज अनुसुच जाती जन जाती का जो समाज विबिन जातियों में बटा हुआ है एक तो उनको सब को एकजुट करना दूसरा उनकी आवाज सरकार तक ठीक से नहीं पहुँच पाती यह टुकडों में सब लो सजहते का उनको सुधार के सुझाव ने ले लेते हैं और उसको सरकार में इंप्लीवेट करते हैं ताकि उनका ने दॉस्झाओं विकास हो सके हमारे बच्चे पढ़ लिक के आगे बढ़ सके तो उसी तिसा में आज में ये मिटिंग पुलाई थे एक तरफ के तो मंच से कह दिया जाता है कि आप सिक्षित बनो कैसे बनेंगे पैसे नहीं होगा तो आपने इस सिक्षा को लेके बहुत बड़ी बाते की हैं और एक त्रफ जो लोगों को लोन दिया जाता उस वारे में भी आपने गार्यंट्री हटा दी गई है तो आप इनमें जा कहेंगे? बैसिक के लिए को कि स्कीम बनना अलग बात कै उस स्कीम का समाज जये इस्तेमाल अच्छे से इंप्लिमेंट होना यह दूसरी बात है को सरकार है तो पहले से暗ती हें मेरा प्रियास है इसकीम और अच्छी बने क्यों ढगों नहीं हो पाई उसकी कम्यां डूंड को दूर करके समाज के इतनों को प्रोपर तरीकिस इस्तेमाल करवा दें धंक से उसका इंप्लिमेंटेशन करा दें इंप्लिमेंटेशन पार्ट में बड़ी गड़ बड़े अखबार में स्कीम छप जाती है या होडिंग पर लग जाते लेकिन लोग आते नहीं है तो हमारा प्रयास यह कि विभिन संग्टन जो एक जूट हुए इनके मादधम से उसकीम को जनता तक घर घर तक पहुंचाना हम उसको एक हंडर्ड परजेंट इफेक्टिव इंप्लिमेंट करवाएंगे और मैं समझत हूं इस सब्सक्राइब बहुत बड़ा उसमें भागिदारी होगी और हम अच्छा रिजल्ट दे पाएंगे और सरकार जो कहके सत्य में आईए और जो म यह अपील करूंगा कि आप अनुसुची जाती के नाम पे एक जुठ हो बाल मेकी चमार खटी कोली इस नाम से खटे ना हो चोटे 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 जातियों के समूँ बनाने की बजाए पूरा अनुसुच जाती मिलके एक समूँ हो जाए और अगर पूछा आपकी जाती क्या cm जाती महत्ता है अम्बैत करवाहत कर up एकम बेट करवाधि अगर हम चुरू कर देए अपने आपको तो हमारे इतनी बढ़ी ताकत पूरे देचिक अंदर है तक्रीवन 20 करोड मोग तरोत अर पनी चुटे जात्यों को खतम करके अम्पेट करवार्द के नाम पर बाबसाह प पिर वो पुब्लिक की बात करते हैं अनुसुचित जाती की बात करते हैं लेकिन आप अपने आपको कहां देखते हैं लेकिन विबन पार्टियों के दबाव में वो इंप्लिमेंट नहीं कर पाते हैं मैं थोड़ा तीसरी तरह का हूँ क्योंकि मैंने अपने जीवन के 34 साल समाज सेवा में गुजा रहे हैं और मैं कानून को बारीकी से जानता हूँ 22 साल की वकालत करने के बाद मैं MLA बना तो मैं यह सोच रहूं की जो चर्चा हम करते थे समाज के बारे में के लिए देमांड करते थे बड़े सबस्क्राइब में सोच तो में ही कुँछ मेरेख में कुछ करना तो मैं इस बात का इंजार क्यों कर Counterросस को उस्तों कि श yuk less लागू करना क्यों मैं सब्सकूख define or बहुत अच्छे नेता i Sutra के अंडर नेकिन जो आए जीत के अगर रिजर्वेशन बाबा सर्व ना दिलवाते तो हम लोग MP MLA मंत्री बनना तो छोड़िए गाउं के परधान नहीं बन सकते पहली बात यह समझ में आना चाहिए सर अब यह आपने बोला कि अगर मैं काम नहीं कर सका तो मैं कुरसी छोड़ दूँँां आपने जन्ता के बीच में बोला आए आप निडर रहों के बोलाए कि आप इमन इच्छा है जी मैं समाज का काम करूँ और और फो नहीं कर पाएं तो कुरसी तो वकालत की बहुत बढ़ पिए खुराक उमर के साथ साथ आदमी की खुराक कम हो जाती है डोक्टर कहता है अब गी दूद मंद कर दो दूद टोंड पी हो तला भुना मत खाओ तो फिर कुर्सी से चिपक के पैसे तक्सी मित रहना तो फिर बेकार है तो मुझे लगता है समाज के लिए कुछ करना चाहि जाती है सहिकारायक्ता मंत्री और गुरुद्वारा चुनापरवंदक कमेटी के उन्होंने बड़े अच्छे सब्दों में बोलाए कि अगर मैं समाज का काम नहीं कर पाया तो मुझे मंत्री बनने का क्या फाइदा मैं आपनी बकालात करूंगा और यह आसे ने 32 साल और 35 से लगातार हम इनको देख रहे हैं समाज की पीड़ा इनके अंदर है इन्होंने कानून को पड़ा है बाबा साब को पड़ा है तो उन सब चीजों को लेके इनके मन के अंदर टीस है समाज की टीस है इन सब टीसों को देखते हुए और उन्होंने एक चीज और एक बात और कहा कि मैं धने परदसन में भी स्वास नहीं रखता मुझे पता कि मेरे समाज की हालत क्या है उन समाज की हालत को देखते हुए मैं पहले से उन पर अडिल रहता हूं उन कामों को करने के लिए मैं तयार रहता हूं कैमरामैन गोतम के साथ मनोज पिपल